ब्रेक के बाद स्वागत है आपका सीन्यूस भारत में खबर फरूखाबाद से है जहां सांसत मुकेश राजपूत ने आवास पर प्रेसवारता की इस दोरान उन्होंने कहा कि जिस तरह से आज के समय में एवियम की रखवाली का काम सपा के लोग कर रहे हैं अगर उसी तरह से अपनी सरकार के समय जनता की रखवाली कर लेते तो ऐसे हालात नहीं आते सपा की लोगों ने मायावती जी के साथ गेस्थाउस कांड किया और डाल्टन को नीचा दिखाने का भी काम किया शहर के आई टी आई चौरा हस्तेत अपने आवास पर प्रेसवारता करते वे सांसत मुकेश राचपूत ने सपा नेताओं पर गंभी रारूप लगाते वे कहा कि उन्हें विगत राज शुकायत मिली की इवियम की रखवाली कर रहे सपाई शराप पी रहे हैं उन्हेंने एस पी को फोन किया जुसके बाद जब पुलिस मौके पर पहुँची तो बहां निगरानी है तू अधीकरत वेक्तियों के अलावा सपा प्रित्याशी डॉक्टर नवल किशोर शाके के निजी बाउंसर भी मौजूद थे मौकेश राजपूत ने कहा कि स्ट्रॉंग रूम की निगरानी करना अच्छी बात है लेकिन उसको पिक्निक स्पॉर्ट नहीं बनाया जा सकता प्रशासन से अनुरोध है कि इस मामले पर आवश्यक कारिवाही करें प्रसवार्ता में जिला महमंत्री डियस राठो और लोगसभा सयूजक दिनेश कटियार जिला मीडिया प्रभारी शिवांग रस्तोगी मौजूद रहें वहिसांसत मुकेश राजपूत ने सपा पर हमला करते वे क्या कुछ कहा सुनिये प्रसवाओं भी वह चार जून को हुणी है उससे पहले अपने जनपत के सभी जनपतियों का और पार्टी के जिला पदातगारियों का जो चुटाओं लड़ाने वाली मारिटिक्तियों का और पार्टी के कार्काणाओं का अपने वर्टावां के सभी सभी संभानेत पत्कार बंदों का सभी संभानेत पत्कार बंदों का और जिद्वा से सभी प्रयाशे ये चुनायों एक चड़ा 걸로 करता उवा होंग को रच चातना हुगा इसके लिए में सब्टा हवार बिकलता हूँ उसाद रखी देता हूँ दूसरा मैं खह सकता हूँ कि अपने हम जिस तरह जिस तरह जिस एवियम मुसीन की रखवाली इस समय हमने देख रहा हूँ रोग हो जाती है आज प्लाने गुरूप के लोग एवियम की रखवाली कर रहे गुंग कि पुड़ा पढ़ गया है, पंसार तो जब कही कि समाजबादी पार्टी के लोग कही पर सग्रस करते दिखते नहीं हैं लेकिन एवियम के रखवाली में पता निकितना बढ़ चड़के इसा ले रहे हैं कि मुझे लगता है कि जैसे इनकी सरकार बन गई यह उसांसत बन गई रहे हैं दूसरा मैं जिला खुसासन से भी लोगों से कहीं पर भी एवियम के रखवाली हो कि जो उनकी गाइडलाइंस हैं उसके अन्फार रखवाली हो मैं भी इसके पच्छदाना किसी को मुमन में भार्ती जन्ता पार्टी या कहीं पर भी लोग तंत्रवित इस तरह से लोगों पार्ट रस्ताफ होनी चाहिए होना चाहिए कि कहीं पर भी नोटन की अहरकापन नह होना चाहिए कहीं पर भी लोग इस तरह से लोगों को मतावल बनाने का काम नहीं करना चाहिए चार आदमी उनके अंदर बैटे दस आदमी बीदर बैटे वीज आदमी उनके बैटे ये जिस तरह से उसका होना चाहिए कहीं लेकिन कहीं पर भी इस तरह से कर मुझे लियान है और रात को बाराए किजी एक जिए इसी काईता आई वहां से हमारे एक खारकता को कि रहा बेसे फून तो उनम के ऊस्माजवादी पार्टी थारा और प्दारा धुम् के तर बिचा रहे हैं।usionira कफार मैंने चिक रहारे हैं। एविंएंट पर भहुत दूर हां से रखने के लिए रखा गया वहां पर वोई लोग जाएं इनका पास वो नि पुलिस के मेरे लोगों से जूँवी दिश थासन पे डूमूश्य रखून नोगे इस तरह की विरुस्ता बनाएं इनका पास वोई ही लोग जाएंगे सब्सक्राइब करना चाहिए करना चाहिए नहीं पर भारती जंता पार्टी ने और मैंने भी सब्सक्राइब करना चाहिए निर्वाचन आयोग में जिला प्रसासर पर विश्वास है कहीं हम लोग कम्जोर नहीं है आप सकता पड़ेगी तो जिला प्रसासर अपने पीशे खट जाए तो हम मैं विवस्ता बना सकता हूं लेकिन कभी पिछी तरह से अरजक्ता पर रहेगा उसका भी दूसरा मैं अपने पर है तो उसने समाज का ही सोसिस समाज का कि तरह से कि सरकार ती कहा गया एक महने तक एक महने तक जो भी समाजवादी पार्टी के निता हैं वो दलिश समाज, सोशिस समाज का जो भी उपीडर सोचर करेंगे, अपने अप्वान का बदरा लेंगे, हम एक मैने तक रिकोर्ड नहीं लिगेंगे, तो समाजवादी पार्टी के गुन्नों ने भूंभूंग के, दलिश समाज के लोगों का किस तरह थे, तार्णव किया था किस तरह को पिड़न किया है, यह आज ही लोगों को धियान दिलाना चाहिए, आज भी लोगों को धियान करना चाहिए, यह नहीं समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी, तो दलिश समाज का क्या होगा, बैंजी का क्या हद करना चाहिए, उन्हें नमान बर कासी राम का क्य लिएधिया लिए आगकर ना किया था उल्घात्रिक को कि लृत जाहिए बाइए च chilli समाज जो चाहे हो चोर्स आंगना समाज हो जो मॉच्छा समाज का समाज का समाज वार्थी जन्ता पार्डी में अब रादियों का जी बता है यह नहीं कहला है तो समाज्वादी पार्टी के परिवार का रिवनाज और किसी दूसरे का भना धी है। दूसरा हम कहše सकते हैं कि आज रहुख गांदी को या रहोभ गांदी आफिरे Mm वारबार वार केते हैं कि हम सत्ता में आएंगे, वो दस किलो गियूंत में गेंगे, और हम सत्ता में आएंगे, इस पिसानों को रिल माथ कर देंगे एक तरह से मुगेरी लार के हशीन सब्सक्राइब देख ले हैं उन्हें मालूम हैं सत्ता को को छोड़ भी जिए हम चुनाओं जीतने वाले भी नहीं सत्ता के निल्डी पहुंचने वाले भी नहीं तो इस तरह का भ्यान क्यों जेते एदि उन्होंने सही माने में राजिनेते की लोग हैं सही माने में लोगों का भना करना चाहते हैं जिन्यन राजियों में कांग्रेस के सहीों की डरों की जरकार है और वहां के किसानों का ही सिर्फ लोगों का लिड़ माफ कर दे तो मैं जानूँगा कि सही माने मुन की बात कुछ जी हो चाहे रहूल जी हो यह लोग प्रधान मत्री बने का सपना देख रहे हैं जब कि सही में उन्हें अपनी लोग सबाती सीट जीतने के लाले पड़े हैं वो भी इस्वर से प्रात्रा करते होंगे कि किसी तरीके से कि मैं चुनाव जीत जाओं जो सहीं चुनाव नहीं जीत सकते हैं वो प्रधान मत्री बनने का भी सपना देख रहे हैं आपके मात्यम से पूरे हिंदुस्तान के आप जन्वानस के मात्यम से ही पूरे विस्व में जो भी राजनेतिक लोग हैं उनके मात्यम से भी ये सब लोग जानते हैं मानी मौदी जी तीसरी बार प्रचंड महमत के साथ प्रधान मत्री की सफ़ख लेंगे मैं तो आज भी कहता हूं मौदी ज जीट कर पूरे हिंदुस्तान में प्रचंड महमत से प्रधान मत्री की चीशी बार सफ़ख लेंगे ये लोग जो भी पच्छ या भी पच्छ के स्रियूवी भोग हैं एक कहीं पर भी कोई चुनाव जीदने वाले नहीं जीदने के लाले हैं वो आज प्रधान मंत्री की सफ कौन अधिकारिओं को कहाँ पुस्टिंग करानी थी एंक लूम पर समूचिंग करना ली थी और तोनकौन अधिकारिओं को रड़िकारिओं को दंडित करना थ हैं एक पेसर बना देल्ठीक हो 20-30 को पर BIG ऊद्त हैं वो इत्तर परःस में भारती जंता पार्ट्वड़ीकम सब्सक्राइब जो नए इस तरफ को नए पर चुनाव और ने कि लिए चुनाव जीतने के लिए वो चुनाव नहीं लड़ रही हैं सिरफ भारती जंता पार्टी मानी नरेद मुदी जी का जो विकास जीत का जुरत है उसे रोंकना चाहते हैं और उस रोंकने के लिए कांग्रेश और कांग्रेश के जो सही होगी दल है या इंडी गट बंदन है मैं कह सकता है इन्गे डवर्मननल का काम है वह सी जंता पार्टी जोनी जी जीत कर रहत हैं उसाुझार प्रॉच नहीं हो सकता रह इस सिर्मंठ चाशू पारगा उनों attracted , विछले समाज में अधरिप समाज में सूशित समाज वे बन्चित पर समाज में संदेज डीने का का पिया ठी मोधी जी 4염 कि मेरा आप लोगों के मांधियम से कहिना है कि कहीं पर भी मोदी जी जब तक है तब तक संदेश के संदान बाबा साथ भी ब्राव मेट कर गए बनाए हुए संदान को कहीं किसी तरह से कोई खत्रान भी नहीं है बनाओ जी मौदी जी डेश का ऐसे नेता है वानि मोदी जी देश के ऐसे प्रधान मंत्री है जो सभुदान को अपने सर पर लिखे बूरानी लोगसभा अवा से बंबें लिखे गए और मोदी जी है जो लोगसभा कि मंदिर को सबसे पहले गंडवत प्रगाम करते इतने प्रिष्ट को अंग्रेश के सब्स्यों कर से लोग कंध्र मंदिर को या लोग सवा को दर्मत प्राब भाव करा मुझे मानूं वह जितना मानी मोधी जी के कारकाल पे मुधी जी कि यह लोग कांग्रेस के संजोगी दनों जो प्रचार कर रहे हैं चार सो सीटे आई नी तो यह समिधान बदर देने निए अनि राजीव गांधी देश के प्रान मक्तिर हैं उन्होंने स्विकार किया था कि मैं एक रुपए बेजता हूं भारा सरकार से और गाहों तक पहुशते हुए जो विकास के लिए पैसा जाता है या लोग कल्यार के लिए जो पैसा जाता है वो पंदराप पैसा ही लोगों की जेम तक पहुशता है मानि मोदी जी ने ही ऐसी विवस्ता की जो एक रुपए आज बेजते हैं विकास के लिए वो एक रुपए नीचे इस तर पर जाता है किसी गरीब कल्यार के लिए एक रुपए बेजते हैं वो एक रुपए जाता है किसी गरीब आदिवी को पांच किल कि आना अज भेजते हैं तो पांच किरू अला जी उसे मिलता है कि विवस्ता क्यों है सही माने में जो लोग कंपर का मायने है वो पूसरी तो मानि मुदीजी के निर्टतु में भारती जंता पार्डि निर्टत्म बिना कोई बीचवलिया के हाथ लगे हुए बिना वैसा खर्च किये हुए बिना समय परबाद किये हुए लोगों के तक पहुंच रहा है वरीब कर्याड का कर्याड हो रहा है कांग्रेश के जमाने में ने देखा जून की मून की तोपी लगा के लोग मजार में जाके चादर तो चड़ा आते थे अबबी यह पूल लेकर भागवाल ग्राम के मंदिर में ऑऔगवाल क्रश के मंदिर में गौहाल सिब के मंदिर मिं किसी सिब्क पहुंदिर में तभी एं ह remain My do का wil लोगी लेके मी पांगे लेकिन जून में विए इन्हें की टोपी लगाते हो वह साधर कलक भी लगाते हैं आज कुछ लोग उपर जिनेव भी पहिदने लगे हैं ये मोधी जी ने लोगों को शिखाया है कि आपको सबका सम्मान करना पड़ेगा तुष्टी करण किसी का नहीं सम्मान सबका लेकिन तुष्टी करण किसी का नहीं संतुष्टी करण सबका करेंगे त परुकाबाद से सीन्यूस समधाता आदेश शर्मा की रिपोर्ट पलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहें सीन्यूस भारत